रादे रादे तो आज 23 दिन है और हम 11 सकंद के 22 अध्याय पर चर्चा कर रहे हैं पिछले 2-3 सत्रों से गुण दोश की बात चल रही है भगवान ने जो उदव को बोला था उदव गुण दोश की चर्चा नहीं करनी चाहिए कल वो चर्चा कंप्लीट हुई भगवान ने पुश्मान कर उनको हटाएं बाकी दूसरे के गुण और दोश की चर्चा करना और उनको देखना बंद कर दे आज उदव जी ने भगवान से प्रश्न पूचा भगवान आपने थोड़े समय पहले अभी 28 तत्वों की चर्चा करी थी कि ये 28 तत्व होते हैं हमने आप से ब भगवानने का पूरी स्रिष्टी बनी गया है ये सारी स्रिष्टी में जितने तत्व हैं बस 28 तत्व है यूँ समझो के जैसे ये 28 ही तत्व हैं जिमसे ये सब कुछ निर्मित है सब कुछ पूरे जगत में जो भी कुछ है वो केवल 28 तत्वों के भीतर ही आता है ये 28 क्या ह नौ है प्राकृति जीव महत तत्व अहंकार और पंच तन्मात्र यह पांच तन्मात्र क्या होते हैं जैसे अवाज स्पर्श आकार स्वाद और सुगंध तो यह मिलके बने नौ और ग्यारा क्या है पांच कर्म इंद्रियां और पांच ग्यान इंद्रियां कर्म प्सवार होई पांच ग्यान इंद्रियां क्या है कान नाक आंख की ट्फचा और जिबार यह पंच-तन-मात्र जो हमने पहले वों वाड़ों उसको पांच तन मात्र बोलते हैं, जैसे पांच कर्मिंद्रियां होई, पांच घ्यान इंद्रियां होई, अब जैसे कान है, कान घ्यान इंद्री है, कान से सुनना, जो आवाज आईगी, ये भी एक तत्व है, तो ये पांच तन मात्र जो होते हैं, नाक, नाक से सूंगना, त पॉच्य शक्तिक तो इस भेद से यह समझ है व कर्मिंद्रियां पॉच्छ उसके बाद फंच क्या है पन्च घूत अगनी प्रिथ्वी जलवायू आकाश और त्रिंग क्या है तीनोboys streux ये सारे मिलके 28 बने और इन 28 तत्वों से ही ये सारी स्रिष्टी बनी है ये बगवान ने 19 वे अध्याय में चर्चा करी थी आज उदव अब दुबारा इस पर प्रशन पूछ रहे हैं कि आपने तो बताया था 28 है और मैंने कई ऐसे रिशियों से मुनियों से सुना जो कई बो कोई बोलते है तवए कोई बोलते है साथ टत्व एन आ मेरे शामने और लूक इस में जो तो भी कुछ कहता है वो सबसंहिए उदर जी ने यह थोड़ा सा उसको उनको समुझाया उद्धी को उन्हों से का देखो दी मैंने आपको सारे 28 अलग-अलग नेकि देखो प्राकृति वारकार की प्राकृति अग्या एक त्री天 saints तन मात्र और सेंस परसेप्शन जो होती हैं पंच तन मात्र पांच कर्मिंद्रियां पांच ग्यान इंद्रियां ये पंदरा समझ गए पांच कर्मिंद्रियां पांच ग्यान इंद्रियां और ग्यान इंद्रिये से जो कारे होता है वो पांच तन मात्र सेंस परसेप्शन ये पंद्रा और एक मन, सोला और पंच भूत, अगनी प्रिट्वी वायु जला काश, 21, 21 और तीन, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, यह उन्होंने का यह प्राकृती है, 24 प्रकार की यह प्राकृती है, और एक जीव और एक इश्वर, तो टोटल 26 था तो है, तो ऐसे उन् आपने इश्वर बोल दिया, तो इश्वर ने अपने आपको थोड़ा सा डिवाइड करके, थोड़ा सा अपना अंच निकालके, अगर जीव बना दिये, तो भगवान से अलग थोड़ी हुआ, क्योंकि qualitatively तो जीव एक ही है, इश्वर के साथ ही है, तो इसी लिए उन्होंन अलग तरीके से 25 तत्व कर दिये, अलग तरीके से 25 तत्व कैसे करें, बोलते हैं, उन्होंने प्राकृति जो ली, जैसे हमने बोला था, नव, एकादश, पंच, त्रिन, भावान, तो उन्होंने त्रिन जो है, 28 में से ये जो तीन गुण है, सतोगुण, रजोगुण, तमो इनको काउंट नहीं किया, उन्होंने का, ये प्राकृति जब आपने बोल दिया, तो प्राकृति के बीतर आ गए, समझे गए, तो 28 माइनस 3, 25, तो उन्होंने कह दिया कि बही, केवल 25 ही तत्व है, कई लोगों ने बोला कि केवल 7 ही तत्व है, अब 7 तत्व कैसे हैं, तो बोलते हैं, उन्होंने का कि पांच तो भूत हो गए, अगनी पृत्वी वायू जल आकाश और एक जीव और एक परमात्मा, तो उसने का जो वही बाकी पांच कर्म इंद्रियां, ज्यान इंद्रियां बोले, वो तो सब जीव के बीतर आ गए, जब जीव आ गया, तो पांच कर्म इंद्रियां, पांच ज्यान इंद्रियां, सब उसी के बीतर आ गई, और जो हमने पंच भूत का, तो सारी प्राकृती जो है, ये पंच भूत से ही तो बनी है, अगनी पृत्वी जायू वायू जल आकाश, तो इसको अलग-अलग क्या लेना फिर, वो सारी उसमें आ ग प्राकृती भी आ गई, और तीनों गुड़ भी आ गए, और जब हमने परमात्मा की बात करी, तो परमात्मा में जीव भी आ गए, और जीव की सारी कर्म इंद्रियां, ज्यान इंद्रियां, मन, अहंकार, इत्यारी, सब उसी में परमात्मा में आ गया है, तो पांच पंच पाँच ग्यान इंद्रियां एक मन और एक आत्मा तो उन्होंने बोला कि इस हिसाब से केवल सत्रा तत्व बनते हैं और कईयों ने बोला नहीं सत्रा नहीं सोला बनते हैं क्यों उन्होंने का आत्मा और मन को अलग-अलग क्या लेना आत्मा तो मन ही तो आत्मा को कैरी करा के ल जाया गया और 25 वे श्लोक में भगवान ने बोला कि देखो और जितने भी लोग यह जो भी बात कहते हैं यह सब का कहना उचित है मेरे हिसाब से जो भी जिसने बोला वो सब सबने ठीक बोला किसी के तत्व में कोई बुराई नहीं है सब के पास अपने अपने लॉजिक हैं इस हिसाब से सब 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 तो कोई गलत नहीं है कोई विवाद नहीं है जो कोई विवाद करता है वो मेरी माया के सुरूप में पड़ा हुआ है वो ठीक रूप से जान नहीं रहा है है बाकी सभ ने अपने अपने जो लाजिक दिये मैं सब के लोजिक को अपरूव करता हूँ वर सब सही तोटल 28 ही है सब मांते है तो जोหนे को जो सब ने का सबने सबने ठीक का अब उदब के इस प्रष्ण का तो ठीक से वहाण दिया अगला प्रश्णु ने और प्रूष या जीव और प्राकृती माया दूसरे से हैं तो नहीं उलग और है कैसे कि यह अलग है मिरे अंदर बड़ा संध है समझ गय कि rying से लगता है हम सब इसी जगत इनके हैं सब आई प्याहिए फीने से हमारा हो रहा है नहीं खाते तो हम दुरवल हो जाते हैं हम तक हो जो विचित्र गती है रभू ये आप ही जानते हैं इसके आपके इलावा कोई जानता नहीं अता है आप मेरा संधे मिटाएं कि ये अलग-अलग कैसे है तो भगवान ने बोला देखो शरीर और आत्मा इन में बहुत बड़ा फरक है बहुत बड़ा फरक है आप ऐसे मत बोलो क कि ये एक जैसे लगते हैं गुल में इनके बीट में बड़ा अंतर है आप इस बात को समझो कि ये जो मेरी माया है ये त्रिगुणात्मिक है त्रिगुणात्मिक मतलब ये सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण से निर्मित है ये एक बात है फिर भी इसमें विकार आत्मक आत्मक्स्रिष्टी भी तीन भागों में बाटी गई है विकार आत्मक्स्रिष्टी तीन भागों में बाटी गई है किसमें अध्यात्म आधिदेव और आधिभूत बात समझना अब इसको थोड़ा ध्यान से समझना यह क्या है अध्यात्म आधिदेव और आधिभूत जैसे ह नेतर जो हैं यह अध्यात्म है और जो नेतर के देखने की शक्ती है यह आदि भूत है और जो देखके हमारी आखों ने रिसीव की आप समझ गए इसको ध्यान से समझना वो वस्तू तो वहीं पड़ी है जब मैंने देखा कि यह वस्तू यहां पड़ी है तो मेरे नेत्रों में एक image बनी, समझ गए? तो जो मेरे नेत्रों में image बनी वो भी तो एक वस्तू है, जब मैंने किसी को देखा, मुझे ठीक ठीक दिखाई दिया, कि भाई ये कुरसी पड़ी है, ये table पड़ा है, ये camera है, ये phone है, ये सब मुझे देख रहा है, तो ये सब अ देख रहे हैं, तो सूरे मेरे नेत्रों में भी आ गया, आ गया के नहीं आ गया, कोई भी चीज हमने देखी, उसकी एक reflection मेरे नेत्रों में आई, है ना, अब जैसे थोड़ा समय, अगर आपको इसमें science समझाओं, तो कोई भी एक वस्तू पड़ी हो, अगर बिल्कुल अंध देह रहा है, तो आपको वस्तू नजर में आईगी, नहीं आईगी, तो जब प्रकाश हुआ, तो क्या हुआ, वो light वहाँ पे जाके, light ने reflect करा, आपकी आईज में, तो उस reflection से आपको दिखाई दिया, कि यह यह वस्तू है, और वो वस्तू आपकी आँखों में आ गई, आख, आख को देखने की शक्ती, और आख ने जो देख के capture कर ली उसकी image, यह तीन है, तीन भेद से बाटा गया, अध्यात्म, आधिदैव और आधिभूत, इसी प्रकार से उन्होंने बोला, कि उधव आत्मा अलग है, आत्मा कभी इसमें नहीं आती, आत्मा का शरीर से भागों में बांटी हुई है, जैसे object अलग ही रहता है, पर मैंने देखा तो मेरी आखों के आगे आगया, पर तब भी है तो अलग ही ना, जिसको मैंने देखा, तो ऐसे ही उन्होंने बोला कि शरीर की गतीविदियों से आत्मा हमेशा अलग रहती है, लगता है, कि हम यह कर आखों में आई, इसका मूल कारण क्या है आत्मा, अगर आत्मा शरीर से निकल जाए तो शरीर यह कारे कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, तो आत्मा ऐसे ही अलग होते हुए इसका cause है, वो शरीर में है, इसलिए यह गतीविदी चल रही है, पर है वो इससे पर है, वो इसको एक जैसा नहीं समझना चाहिए शरीर को और आत्मा को, ऐसे ही हर चीज के साथ है, जैसे नाक है, अब आपने कोई बड़ा स्वादिष्ट लड्डू रखा यहां पे, आख ने क्या किया, आख ने देखा लड्डू है, लड्डू हाई है, आख ने देखा देखने की शक्ति औ एक वो भी तत्व है, जो लड्डू से खुश्बू आई, एक तत्व वो है, और नाक ने सुंगा भी, है ना, और जो नाक ने सुंगा, नाक के सुंगने की शक्ति, और लड्डू से जो खुश्बू आ रही है वो, यह तीन हो गए, बात समझ गए, एक नाक, एक नाक के सु से अलग है आत्मा का कोई वो नहीं है यह केवल तीन भाग में माया बटी हुई है कि लग रहा है कि हम ही यह सब कर रहे हैं और हम इंके जैसे हैं पर हम इन से परे हैं आत्मा इन से विर्कुल अलग है अहंकार के कारण क्योंकि अहंकार तीन भेद में बटी हुई है सतोगुन तमोगुन रजोगुन तो अहंकार ही अग्यान और स्रिष्टी की वराइटी का मूल कारण है जो ये हमारा अंकार है अंकार क्या है अंकार तत्व क्या है अंकार तत्व ये कहलाता है कि मैं ये हुए ये मैं हूँ ये मिथ्या अहंकार है समझ गये जो उसने समझा कहे यह मैं हुआ आत्मा जो है वह ज्यान स्वरूप है और उसका इन पदार्थों से कोई संबंध नहीं है ये भगवान उधव को समझाने का प्रयात्स करें जैसे यह है ये नहीं है ये आस्ती नास्ती सगुण निर्गुण भाव अभाव सत्ते मिथ्या ये सारी जितनी भी आर्गुमेंट्स है ये बोलते हैं ये वो लोग करते हैं आर्गुमेंट्स जो उदव मेर से विमुक हैं जो मेरे को ठीक से समझते नहीं जो मुझे जानना चाते नहीं जो भजन करते नहीं, जो तत्वों की विवेचना करते नहीं, वो लोग इन सब चक्रों में पढ़े रहते हैं, वो इन विवादों से कभी मुक्त नहीं हो सकते हैं, समझ गए? कि ये है, ये मेरा है, ये तेरा है, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये दोस्त है, ये दुश्मन ह ये सारी जितनी चीज़ें हैं ये किन की न हैं, जो इन तत्व को समय ने रहे हैं, वो इनहीं सब विवादों में पूरा जीवन पड़े रहते हैं, और विवाद विवाद में हम्हुंका जीवन खतव हो जाता है। वो मेन तत्व को तो जान ही नहीं पारे कि मैं इस शरीर से भिन हूँ, इस तत्व को नहीं जान पारे, इस पे कोई विवेचना नहीं कर रहा, कि भाई मैं ये शरीर हुई नहीं, मैं अलग हूँ इससे, ये केवल, अब सारा पिछला अगर हम थोड़ा रिवाइस करें, ये लिए भव रुपी सागर को पहर करने के लिए ये नाव मिलि एब एक आदमी नाव पे चड़के सवार हों और तो उसी प्रकार से आत्वा ने अपने आप को शरीर जान लिया और जब अच्छली आत्मा नहीं अहंकार से हमने उसमें मैपना डाल दिया तो जो मैंने शरीर में मैपना डाल दिया तो अब जो आत्मा का रस्ता था और जो माध्यम था वो सारा गड़वड़ा गया यह शरीर माध्यम था यहां से भगवान तक जाने का अब वो गड़वड़ा गया क्योंकि मैंने अप पापों के फल स्वरूप ऊची और नीची योनियों में जाता है जो आपसे विमुक्ष जीव है वो कभी उपर की योनियों में चला गया कभी नीचे की योनियों में किया जैसे करम किया वैसे जाता है तो मेरा प्रश्ण ये है उदव जी बोलते कि व्यापक आत्मा का शरीर एक शरीर से दूसरे शरीर में जाना कैसे हो सकता है, अकरता का कर्म कैसे करना होता है, अकरता मतलब आत्मा, आत्मा तो कुछ करती नहीं, तो उसके कर्म कैसे बन रहे हैं, और नित्य वस्तु का जन्म और मरन कैसे संभव हो रहे हैं, कि आत्मा आ रही है, आत्मा जा रही है, आ यहाँ इसमें पैदा हो गई अवास में ओ गई इसकी आत्मा यहाँ खतम हो गई वो गई यह उदव जी ने प्रश्ण किया तो भगवान ने बताया देखो उदव मनुष्य का जो मन है वो उसके सारे पूर्व संसकारों का घर है हमारा जो मन है न यह मन ऐसे है जैसे स्टोर हा होते हैं जैसे संसकार को अगर सरलता से समझा जाए तो आज मेरे मैंने चार बार लड्डू खाया तो मेरे बीतर संसकार बन गया कि यह लड्डू मीठा है समझ गए अब मेरे मन को पता ही यह लड्डू मीठा है अब आप मुझे 200 साल लड़ू ना दो लेकिन मरने के समय भी 40 साल से 40 साल वाद भी अगर आपने मेरे को लड़ू दिया तो लड़ू मेरे मन में परसीव कर जाएगा कि ये लड़ू मीठा है ये कैसे कोई कहा भाई या महारा जी आपने 40 साल से लड़ू खाया नहीं आपको कह पता है ये मीठा है तो चालेश साल खाया वाले नम अगर जो संसकार मन में छब गया वो संसकार नहीं जाता समझ गये का इस्मठे जन्मों के सारे संसकारकर अपने मीतर रखे हुए और उन संसकारों के अनुसार भोग प्राप्त करने के लिए उसकी पांच इंद्रियां लगी हुई है जो उसके जैसे जैसे संसकार है वैसे वैसे उसको भोग प्राप्त होंगे और वो भोग प्राप्त कैसे करेगा उसके लिए उसके शरीर में पांच इंद् शरीर में ऐसे परिवर्तन करता रहता है पर उसका आत्मा कोई लेना देना नहीं है आत्मा इससे अलग है शरीर बदलता जा रहा है आत्मा इससे अलग है उसका कभी आत्मा का आना जाना नहीं होता आत्मा फस्ती कव है जब वह अपने आपको ये लिंग शरीर मान बैठती है जब वह यह मान बैटती है कि यह मैं हूँ, जैसे अब हमारे अंदर बड़ा भरी संसकार है, कितना मर्जी सुन ले कि मैं यह शरीर नहीं हूँ, मगर तब भी यह बोलने के बाद फिर सारे एक्शन ऐसे ही होंगे कि मैं यह शरीर हूँ, अब जितने हम लोग मैं बोल रहा और आप सब सुन रहे हो, सुनने के बाद जैसे सुन के यह खतम होगा, उसके बाद फिर मैं यह शरीर हूँ, यह बात मन से हटती ही नहीं, और वो बार खर वो बार हमने सुन लिया, उदव गीता में तो मुझे लगता है इसके लावा कोई ज़्यादा बात ही नहीं करी गई सिरफ यही कि मैं यह शरीर नहीं हूँ, मगर फिर थोड़ी देर बाद जैसे ही सुनना खतम हूँ, अब मैं यह शरीर हूँ, तो यह क्या है, यह संसकार है, और यह असानी से क्यों नहीं जाता, क्योंकि एक, दो, तीन, चार जन्मों का नहीं, असंखे जन्मों का संसकार है, कि मैं ये शरीर हूँ, इसलिए बार-बार-बार-बार सुनने के बाद हमारी ये श्रद्धा है, कि श्रीमत भागोतम में जो दिखा है, वो सत्य है, हमारी ये श्रद्धा है, कि भगवान जो ये उद्धव को समझा रहे हैं, ये सत्य है, हमारी ये श्रद्धा है, कि भगवान कृष्ण ने स्वयम उद्धव को ये बात बोली है, तो ये बात अठल सत्ते है, मगर इसके बावजूद ये सुनने के बावजूद है, फिर हम ये मानते हैं कि मैं ये शरीर हूँ, ये मन से हटता है ये क्यों, ये हमारा संसकार है इसलिए बहुत भारी होते हैं ये संसकार, और बहुत जन्मों के हैं, और मन संसकारों का स्टोर हूज है, तो इतने जन्मों के संसकार वो मन ने अपने भीतर रखे हूँ है, मन जो है, ये कर्मों के आधीन है, अब हमारे सारे कर्म कैसे हैं कि मैं ये शरीर हूं तो जो मेरा पिछले संस्कार थे वह और गाड़े हो रहे हैं वो और संस्कार कैसे बढ़ते हैं मेरा संस्कार के लड़ू मीठा हैं अरे लड़ू नमकीन है? हाँ. अच्छा आपने 10 दिन बाद फिर लड़ू दिया, फिर संस्कार वो ही आया, लड़ू तो मीठा होता है. आपने को माराजी खाओ, खाया, नमकीन है? हाँ, माराजी, लड़ू नमकीन होने लग गया, वो समय गया जब लड़ू मीठे होते थे. अच्छा, कि मेटा है कि नमकीन है समझ नहीं आ रही अभी जो खाए नमकीन थे खा यह नमकीन है अब जब दस बार आपने नमकीन खिला दिया अब जब आप दोगे लड़्ू तो मन में क्या आएगा लड्डू नमकीन अब ये नहीं आएगा कि वो मीठा है तो संसकार को किसने मारा जो मेरे इतने जन्वों के संसकार थे उसको किसने मारा इसलिए बोलते मन कर्मों के अधीन है अब जब मैंने कर्म कर लिया मैंने खा लिया मैंने देख लिया नमकीन है फिर खाया नमकीन है फिर खाया नमकीन है त पैदा होने से यह कभी ये बिमारी चोब ऑव गये घर गये यह ओँ कोई कोई न कोई कोई न कोई कश्ट लगा जा रहा है फिर भी व्यक्ति के मन में संसकार क्या है इस जगत में सुख मिलेगा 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 वो जीवन भर उस संसकारों से चलता रहता है क्यूं क्यूंकि उसने विवेचना नहीं करें इसको देखो इतना पैसा कमाया अब क्या यह त्रिप्थ हो गया नहीं हुआ अच्छा इसको देखते हैं इसने सोचा कि मैं यह करलूँगा घर लिलूँगा गाड़ी लिलूँगा तो क्या यह खुश जो गया थोड़ा जीवन में ज्हांके देखो उसके नहीं हुआ उसने सोचा था मैं इतना वड़ा डॉक्टर बन तो जो व्यक्ति विवेक्षील है बार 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 हर जीवन में हर एक की विवेचना कर रहा है कि ये करने से क्या खुश हो गया ये करने से क्या खुश हो गया ये करने से क्या संसकार पड़े गया इस जगत में कोई व्यक्ति सुख ही नहीं हो सकता समझ किसी को आनद ने मिल रहा है तो देखें तो सई महाराजय के बाद कितने पैसे थाby, अनद भर फूर है, बेठें कैसे गर्मी में, यहां बिजली नहीं है, को सीने टुभग रहे हमां खु़ नहीं है है कि जब ये बार बादह आपकष हें बाइब बार बर बार बार देखा तो एक और संसुकार पड़ गए बजन में आनध है कोई सब्सक्राइन बिधर बढ़िए सी तो क्या संसकार लेकि आओगे कि सुख जो है वो परांठे और टिक्की वे और यही संसकार पहले था और यही संसकार और गाड़ा पर गया क्यूं मन कर्मों के अधीन है इसीलिए कर्म उस प्रकार हो कि वो संसकार सई पढ़े और कुछ इस जगत के अलग नीकरना कुछ नहीं मनोकलपना नी जो इस जगत में है उसकी ठीक से विवेच ना करनी है विवेकशीलोगे जगत को डेखना है बस कुछ ऐसे नहीं कि कोई करिदोर माला Superintendent वह स्पयूपर्ष श्री वार्फ। भूलडोर नमीचतर। अब तीन मेनए बाद आए आप मामलो के लड़ लं होता है आपका क्या होगा मुंसे लड़दु नमकीनो टो लड़दु कीनो मागर लड़दु कोई य्लड़दु का टेस्छ ज्या से रहाभ है क्यों क्युंकि संस्कार पढ़े हुए वह जानते हैं उंपGM इन यह इससे नहीं होगा कर्मों से कैसे होगा जब वेक्ती ने देखा कि ये भजन कर रहे हैं, आनंद में कोई फरक ही नहीं बढ़ रहा कि शरीर से कोई होती है, उसके साथ हम भी उसके साथ लगें, तो जब उसके साथ लगें, हमने भी जब भजन का आनंद लिया, फिर शरीर कोई टूपूट रहा है, कोई हमें फरक नहीं बढ़ रहा है, तो संसका किसे हुए, विश्यों का चिन्टन करने लगता है, जीव अमेशा हदा सदा सर्वता हमारे जैसे जीव जो है, वो जितनी भी बाbat है सुन ले कि शरीर नी आत्मा यह बता कि अभी कल क्या पहरना है यह करेंगे अभी यह क्या करना है वो क्या करना है चिंतन विष्यों का ही चलता जा रहे हैं चिंतन हट निरा और मन चिंतन कहा जा रहा है चिंतन किस से हो रहा है मन से तो मन तो सदा लगा हुआ विश्यों में केवल जिबा हिल रही है कि शरीर नहीं आत्मा है उसे बात बनेगी नहीं और जब यह बोलते हैं हम के यह करना है वो करना है यह पहनना है यह खाना है वो करना है यह मुझे करना है तो हमारा मन जो है वो ठदकार ह 했어 उन विश्हय से उसके भीतर और संसकार गाड़े हो गए जिए संसकार थे उवी संसकार गाड़े हो गए है और हमें लग रहा है के इतना सुन रहें हैं पहता निक्टो को समझ भी नहीं आती कि शरीर नहीं आत्मा है तो बहगवान ने बोला देखो जब यह जीव किसी भी शरीर को अभेद भाव से मैं के रूप में स्विकार कर लेता है यह जीव मतलब यह आत्मा जब यह किसी भी शरीर को मैं के रूप में स्विकार कर लेती है तब उसे हम जन् जीव का जन्म क्या है कि उसने मान लिया यह मैं हूँ हमने शुरू से मान लिया कि भई मैं यह शरीर हूं यह उसका जन्म हो गया आत्मा का जन्म नहीं हुआ आत्मा का जन्म नहीं हुआ जन्म किसे कहते हैं कि आत्मा ने इस शरीर को मान लिया यह अब यह मैं हूँ तो हमने कह पुल्टा बोलते हो जो भगवान बोल रहे हैं हम बिल्कुल वही बात बोलते हैं थोड़ी सीरीज पलट देते हैं हम कहते हैं वही जब यह पैदा हुआ तो उसने कहना शुरू किया यह मैं हूँ समझ गए जन्म हुआ कहना शुरू किया मैं हूँ जब वह मर गया तो अब यह मेह रा नहीं. और भगवान कह रहे हैं कि जब ये मैह हटा दिया तो सम्झे मृत्त हुगी. बात तो ही की है बस थोड़ी आगे पीछे है. अब जो मृत्त हुगी तो क्या हो गए? शरीर से ये महपना हट गया. अब ये महपना कहा जीव जब एक स्वपन देखता है और अगले दिन दूसरा स्वपन देखता है तो जब अगले दिन दूसरा स्वपन देख रहा है तो उसे पिछले दिन का स्वपन याद नहीं रहता है आज उसने सपने में देखा कि मैं भीक मांग रहा हूं कल उसने सपने में देखा कि मैं र स्वपन में पिछले दिन का स्वपन कैसे याद आएगा क्योंकि वो तो अल्रेड़ी एक सपना उससे दूसरा सपना ऐसे ही वह बोलते जीव एक शरीर से दूसरे शरीर में जब जाता है तो पिछले शरीर की बूल जाता है अब उसको लगता है बस यही सब कुछ है अब मैं य इस करेक्टर में इतना गूल गया वो पिछले वाला गूल गया जैसे एक स्वपन में आने के बाद पिछले स्वपन का याद नहीं रहता चीजे बड़ी सिंपल है पर क्योंकि हम विवेच्षी लोग के विवेचना नहीं करते तो संसकार मुषते नहीं है और हमारे सूख्षम है काल मतलब यह समय की यह जो गती है यह इतनी सूख्षम है कि उसे सधारण का हम देख नहीं सकते जैसे प्रतिशन शरीर की उत्पति और शरीर का नाश हो रहा है मैंने थोड़े दिन पहले अभी एक दो दिन पहले शाहद आपको बताया था कि प्रति आज मैं ज तो देखो और पांट साल बाथ की फोटो देखो तो फरक आया कि नहीं आया पर वो फरक कब दिखता है जब हम फोतो से ठीली करते है तो लगता है उया Владलम अजिस और यह बनार का पहले इसा था अब ऐस हो गया तो जह फरक आया वह उसे तो नहीं आया ना कि चार साल नहीं चलता जैसे हम कहते हैं साथ रहने वले को पता नहीं चलता तीन मीने बाद को दूसरा देखे तो आप तो बड़े पतले हो गए आप तो बड़े मोटे हो गए आप तो हल्दी हो गए वो देख लेता है क्योंकि उसने तीन महीने बाद की पिच्चर देखी है और तीन मीने पहल परिवर्तन आ गये जैसे काल के भ्षाव से भगवान उद्हारण दे के बता रहे कि लौ तो दीए की लौ जैसे नदी का पानी नदी बह रही है आप कभी देखना नदी बह रही है आपने आख बंद करी खोली अब जो आपने जो समय आख बंद करी वो पानी जो तो बह गया अब वो कभी नहीं दिखेगा अब वो कभी नहीं दिखेगा नदी बह रही है जैसे आपने इधर करके इधर देखा वो पानी बह के आगे चला गया अब जो है यह बहें एक शानबाद वह भाट यह बहा गया अब यह कि दुबारा कभी नहीं देखसकते उस पानी को अब रेलाइज इसलिए नहीं करते क्योंकि हम कहते हैं पानी तो है बहे जा रहा है वोही सेल फानी है हम रिलाइज नहीं करते हैं पर आपकोई चीज नदी में डालो तो इसी प्रकार मनुश्य का जीवन है जो आज निकल गया अब परिवर्तन आ गया अब जो कल आया वो परसो नहीं आ सकता और परिवर्तन हो गया अब परिवर्तन हो गया अब परिवर्तन हो गया तो ऐसे जीव के बीतर भी परिवर्तन हुए जा रहे हुए जा रहे हुए जा रह होती है, फिर जन्म होता है, फिर बाले अवस्था आती है, फिर कुमार अवस्था आती है, फिर उसके बाद जवानी आ जाती है, फिर अधेड़ अवस्था हो जाती है, जब जवानी धलने लगती है, उसके बाद बुढ़ापा आ जाता है उसके बाद मृत्टी हो जाती है ये नाइन फेज़ेज ओफ लाइफ है तो और और सुक्षम कर दिया है क्योंकि जन्म से पहले ही दो अवस्थाएं आ गई तो गर्बदान और गर्बवरिद्धी और यहाँ पे एक और फालतू हो गई और एक ये जो अधेर अवस्था और बुढ़ापा अलग अलग करा बुढ़ापा बिर्कुल बुढ़ापा और एक अधेर अवस्था जो जवानी से बुढ़ापे के बीच की अवस्था है तो ये तीन बढ़ गई तो इसलिए नौ अवस्थाएं हो गई गर्बदान, गर्बवरिद्धी, जन्म, बाले अवस्था, कुमार अवस्था, जवानी, अधेड अवस्था, बुड़ापा और मृत्तियों ये नाइन फेजिज है ये शरीर जीव से भिन है जो जीव है उसकी ऐसी कोई अवस्था नहीं हो रही आत्मा की ऐसी कोई अवस्था नहीं है ये अवस्था केवल शरीर की है अज्ञान वश हम अपने आपको ये शरीर मानते हैं तो हम भटकने लगते हैं और कभी विवेक हो जाने पर हम छोड़ भी देते हैं कभी थोड़ी दिर के लिए विवेक हुआ हमने माना कि मैं यह शरीर नहीं हूं पर वो बड़ी शनिक काल के लिए वो विवेक होता है इसमें भगवान बता रहे हैं बड़ी अच्छी बात कि देखो एक र्यक्ति को जिसके पिता भी है जिसके पुत्र भी है ऐसी वस्था सब क भी आई जाती है जीवन में पुत्र भी है तो बोलते उसको अपने पुत्र के जन्म से और पिता ही मिर्ति हुसे यह देख लेना का है कि यह जीवन से मरण तक की यह साइकल है पुत्र के जनम से और पिता के मृत्ति उसे यह हिसाब लगा लेना चाहिए कि यही देखो जीवन अब हम यही कह रहें नहीं हम विवेचना नहीं करते हैं हम देख तो रहें इस जगत को मगर अंधे बने हुए अगर व illegallyकि देखे तो देखे देखो और ऐसे यह जनम हुआ ऐसे यह एक दिन मेरा भी जैसे आज मैं जैसा वस्था में एक च्छोटे बच्चे का पिता हूं ऐसे मेरे पिता जी भी थे उस से पहले मेरे पिता जी का भी ऐसे जनम हुआ थाamaz तब मेरे दादा जी मेरी पोत्र हो जाएगा तो यह तो ऐसे ही शुरू होना है और ऐसे ही खताम होना है तो क्यों इस चक्कर में मैं इतना पड़ा हूं क्यों क्यों पड़ा हूं मैं इस चक्कर में इतना समझ नहीं आरी अपने बच्चे को पैदा होते होई देखा और पिता को मरते होई देखा तो जा रहा है और कोई सुखी नहीं है सब इस जगत में लगे हुए अभी यह चाहिए अभी यह चाहिए अभी यह चाहिए तो यह देखके एक विवेक्षील व्यक्ति को अपने भीतर विवेच ना करने जी मैं किस चक्कर में पड़ा हूं यह तो जैसे मेरा अंत हो जाएगा तो भगवानी उधारन दे रहे हैं यहां पर एक किसान जो होता है वो खेत लगाता है बीज बोता है उसके खेत बड़े हुए उस पे जोओं वगारा आदी जोबी आया जब फल पक गए तो फसल काटने की बारी आई तो उसने ही बोए उसी के सामने बड़े हुए और अब उसी अलग है अब फिर बोएगा फिर बड़े उंगे फिर खटेंगे इसी प्रकार से वो बोलते अज्ञानी पुरुष इस प्रकार प्राकरती और शरीर से आत्मा के विवेचन नहीं करते हैं अज्यानी पुरुष इस प्रकार से विवेचना नहीं करते जो मैं बता रहा हूँ, अगर विवेचना करें तो वो समझ जाएंगे कि तत्वता हम इस शरीर से अलग हैं, मेरा इस शरीर से कोई लेना देना नहीं है, विशे भोग में सच्चा सुख जो हम मानने लगते हैं और मोहित हो जाते हैं, इस से उन्हें जन्मृत्यों के संसार में भटकना पड़ता है, हम किसलिए बारबार जन्म रहे हैं, किसी लिए बार-बार हमारा मरा नोड़ा है क्योंकि ये विशे भोग से हम मोहित हो गए हैं मोहित हो गए हैं खुश हो गए हैं नहीं आनंदित हो गए हैं नहीं मोहित हो गए हैं मोहित होने का मतलब भ्रह्म में पड़ गए हैं कि इससे हमें आनंद मिलेगा और मिल रहा नहीं बात समझ गां तो कितने जो जो सोच रहे कि मुझे मिल जाएगा और मिलने रहा उसको क्या बोलेगे मोहित हो गया है पागल हो गया है इसे लग रहे गी इससे परकार से हम यह मोहित हो गए हैं तो रिशियों के लोक में जनम मिलता है रजोगुणी ज़ादा करते हैं तो फिर मनुश्यादी योनियों में मिलता है और आसुरी करम करे मास मच्छी खाया ये सब खाया मदिरा पान किया और और बड़े सारे उल्टे कारे करे तमोगुणी में गए तो फिर भूत प्रेत की योनि या फिर किसी नीच पच्छू पक्षी की योनि मिल जाएगी और फिर वो सारी साइकल शुरू हो जाएगी फिर कहीं कितने लाखों योनियों के बाद व्यक्ति का जनम मिलेगा और फिर व्यक्ति का जनम मिलने के बाद हम फिर यही पुराने ल्मन विश्व सकता है तो बड़ा वहुमळण जीवन लाहिए भगवान बता रहें इसे व्यार्थना करें जैसे एक तलाब है तलाब तब में पानी में अगर आपने एक ब्था डाला पानी हिलने लगा जब पानी में लगा तो व्क्ष की आयाती वो भी हिलने लगी. तो क्या वरिक छेल रहा है? केवल वो लग रहा है वहां से. आप जोर-जोर की एक चकर गुमते जाओ, गुमते जाओ. उसके बाद जब आप रुखों के तो आपके लगएगा पूरी परित्वी गुम रही है. तो क्या पूरी मृत्वी गोम रही है? नहीं गोम रही है हमें केवल लग रहा है कि ये गोम रही है इसी प्रकार से हम इस जगत में मोहित हो रहे है इसी प्रकार से मोहित हो रहे है विश्यों के सत्य ना होने पर भी जो जीव विश्यों का ही चिंतन करता रहता है, उसका ये जन्व मृत्यू का संसार चक्र कभी निवरित नहीं होता, कभी निवरित नहीं होता, ये भगवान बोल रहे हैं, पच्पनवे श्लोक में, विश्यों को सत्य ना होने पर भी, विश्यों के सत्य ना होने पर भी मतलब विशे हमें कभी आनंद नहीं दे सकते आत्मा का विशे से कोई लेना देना नहीं है पर तब भी हमसोचते हैं कि हमें आनंद देगा इस बात को ना समझने के कारण हमारा संसकार पढ़ जाता है कि ये जगत सुख देगा तो जो ये संसकार पड़ गया मन के अंदर की ये जगत सुख देगा तो फिर मन दुबारा यहीं पर शरीर लेगा और अगर आपका संसकार यह हो गया इस जगत में आनंद नहीं मिल सकता बस अपने अपने आपको यह समझा दिया इस जनम में कि इस जगत में आनंद नहीं मिल स सकता, तो आपका मन दुबारा यहां कोई शरीर धारण नहीं करेगा पिर, क्योगी आप वो संसकारी नहीं यह आनेगा, यह आपकी आसना हैं, तो दुबारा यह पे शरीर दिलाती हैं, उनको आपने खतम कर दे uh यह बड़ा कि मन कर्मों के अधीन है आपने कर्मों से छोड़ दिया मन की यहां की वासनाइ खतम हो गई तो आप जनम रित्यु से परे हो जाओगे उधव ने फिर भगवान को बोला कि भगवान आपने जो यह बाते बताई यह इसका कोई क्या क्रियाओं में हम इसका पालन कैसे कर सकते है इसका कोई तरीका भी है कि हम क्रियाओं में इसको लेके आए भगवान ने बोला हाँ असादू पूरुष यदि आपकी गर्दन पकड़ कर बाहर निकाल दे यहां फिर वाणी द्वारा आपका अपमान करे आपका उफास करे आपकी इंसल्ट करे आपकी निंदा करे आपको मारे आपको पीटे आपको बांदे आपकी नोकरी हटवा दे आपकी जीवी का खतम कर दे जहांपे आप कमाते थे आपके ओपर थूक दे, आपके ओपर मूत दे, जो संसारी जीव है, या फिर तरह तरह से आपको विचलित करे, आपकी निष्ठा डिगाने की चेश्टा करे, या फिर किसी भी उपद्रव से आपको कोई भी शती पोचाए, तो आपको दुखी नहीं होना है, वो जो मर्दी कर कि मैं ये शरीर हुई नहीं, ये कितना भी नुकसान कर ले, ये विचारा मेरी आत्मा तक पोची नहीं सकता, ये जो मर्दी कर ले, ये मेरे शरीर के साथ ही करेगा, जो भी करेगा, मुझको तो ये जानता ही नहीं है, मेरे तक तो ये पोची नहीं सकता, ये इस शरीर को मैं समझे बैठाउं इसलिए इस से बदला ले रहा है मैं इस विचारे का क्या करूंँ सो तरस आता इस पे किया वे तो कुछ भी कर ले तुमेरे तक नी बोच सकता आप किसी को जागे बोलुड कि मैरे तक नी बीजा सकता नहीं बिगाड सकता क्योंकि आप कि शरीर नहीं हो तो जब जीव ऐसा बन जाए तो भगवान बोलते हैं कि फिर उसका इस जगत से जो वासनाएं है इस जगत से सुख भोगने की वासनाएं वो खतम हो जाती है और जनम रित्व से उपर उड़ जाए उदव जी ने वोलान तुमें भगवान आपने बड़ी अच्छी लगी जो बोल रहे हो पर क्या ऐसा कोई आपके भक्तों में ऐसा कोई उधारण है जो जिसने ऐसा जीवन-जी आऊ क्यों कि हम देखके ना जब भक्तमाल पड़ते हैं तो जरा उच्छा आता है कि लोगों ने जीआ ये सब बोल्ने करने की बाते नहीं तो क्या ऐसा कोई उधारन है तो बगवान ने कहां बिल्कुल है तो अब ये कल अगले अध्याय में बगवान पताएंगे कि कैसे ये जीवन जिया सकते है